नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का to the point channel में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में यूपी police re exam के लिए भारत रत्न 2024 देखेंगे। देखिए दोस्तों, करंट अफेयर का यह मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से यूपी पुलिस एग्जाम में निश्चित रूप से एक प्रश्न पूछा जाएगा, तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से लास्ट तक देखिए। बहुत ही छोटा सा वीडियो है दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर देख लेते हैं भारत रत्न 2024। देखिए दोस्तों, 2024 में पांच प्रतिष्ठित हस्तियों को भारत रत्न दिया गया है। भारत के पांच प्रतिष्ठित हस्तियों को भारत रत्न 2024 दिया गया है, जिनके नाम हैं Karpoori Thakur, Lal Krishna Advani, M S Swaminathan, P V Narasimha Rao, Chaudhary Charan Singh. ये पांच व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न 2024 दिया गया है। तो आप लोग संख्या भी याद रखिएगा, संख्या पांच है और नाम भी आप लोग याद रखिएगा, Karpoori Thakur, Lal Krishna Advani, M S Swaminathan, P V Narasimha Rao, Chaudhary Charan Singh. पांच लोगों को भारत रत्न 2024 दिया गया है। अब इन सभी लोगों के बारे में दोस्तों एक एक करके जो महत्वपूर्ण पॉइंट है उसको यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले कर्पूरी ठाकुर के बारे में देखेंगे। देखिए दोस्तों, कर्पूरी ठाकुर को जननायक के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा, कर्पूरी ठाकुर को जननायक के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, लोकप्रियता के कारण इन्हें जननायक कहा जाता था। इनका जन्म दोस्तों बिहार में हुआ है। कहाँ पर? बिहार में, बिहार के समस्तीपुर में, बिहार के समस्तीपुर जिले में इनका जन्म हुआ था। आप लोग याद रखिएगा। ये दोस्तों बिहार के मुख्यमंत्री दो बार रहे थे, बिहार के दो बार मुख्यमंत्री रहे थे कर्पूरी ठाकुर। ठीक है, और बिहार से ये चौथे व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न दिया गया है। बिहार से चौथे व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न दिया गया है। और मरणोपरांत ये पंद्रहवें व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न दिया गया है। ठीक है, ये भारत रत्न पाने वाले दोस्तों चालीसवें व्यक्ति हैं और मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले पंद्रहवें व्यक्ति हैं और बिहार से भारत रत्न पाने वाले चौथे व्यक्ति हैं। ठीक है, ये सभी पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद दोस्तों लाल कृष्ण आडवाणी की बात कर लेते हैं। इनका जन्म दोस्तों कराची में हुआ था, जो कि अब पाकिस्तान में है, पहले भारत में था। और ये भारत के उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के पद पर कार्य कर चुके हैं। लाल कृष्ण आडवाणी भारत के उप प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं और गृह मंत्री भी रह चुके हैं। इनकी एक प्रसिद्ध आत्मकथा है my country my life. Exam में पूछा जाता है, आप लोग याद रखिएगा। लाल कृष्ण आडवाणी की प्रसिद्ध आत्मकथा है my country my life. Exam में पूछा जाता है माई कंट्री माई लाइफ किसकी आत्मकथा है, तो याद रखिएगा लाल कृष्ण आडवाणी की आत्मकथा है। इसके बाद दोस्तों एम एस स्वामीनाथन की बात कर लेते हैं।
एम एस स्वामीनाथन कौन थे? ये दोस्तों कृषि वैज्ञानिक थे, ठीक है। इन्हें हरित क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है। भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में इन्हें जाना जाता है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है और ये भारत के कृषि वैज्ञानिक थे। इनका जन्म दोस्तों तमिलनाडु में हुआ था, याद रखिएगा। इन्हें शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार और मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसके बाद पीवी नरसिम्हा राव के बारे में देख लेते हैं। पीवी नरसिम्हा राव ये भारत के नौवें प्रधानमंत्री थे। भारत के नौवें प्रधानमंत्री के रूप में ये कार्य कर चुके हैं और भारत के रक्षा मंत्री, गृह मंत्री, विदेश मंत्री भी रह चुके थे, ठीक है। ये भारत के रक्षा मंत्री भी थे, गृह मंत्री भी थे, विदेश मंत्री भी थे। आंध्र प्रदेश के ये चौथे मुख्यमंत्री रहे पीवी नरसिम्हा राव, ये आंध्र प्रदेश के चौथे मुख्यमंत्री भी रहे। ध्यान रखिएगा, तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम का कार्यान्वयन इनके कार्यकाल में हुआ था। पीवी नरसिम्हा राव के कार्यकाल में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम का कार्यान्वयन किया गया था। अब दोस्तों यहाँ पर चौधरी चरण सिंह के बारे में देखेंगे। चौधरी चरण सिंह का जन्म दोस्तों 23 दिसंबर 1902 को उत्तर प्रदेश के मेरठ में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? यूपी के मेरठ में इनका जन्म हुआ था। कब हुआ था? 23 दिसंबर को हुआ था। इनके जयंती पर दोस्तों 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा, 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। किसके जयंती पर? चौधरी चरण सिंह के जयंती पर 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये दोस्तों भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे और इस दौरान कभी भी संसद नहीं गए। ध्यान रखिएगा, जब ये भारत के प्रधानमंत्री थे तो उस दौरान ये कभी भी संसद नहीं गए थे। एग्जाम में पूछा जाता है ऐसे प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो प्रधानमंत्री रहते हुए कभी भी संसद नहीं गए थे। तो याद रखिएगा चौधरी चरण सिंह थे। चौधरी चरण सिंह ये प्रधानमंत्री रहते हुए कभी भी संसद नहीं गए थे। ये दोस्तों यूपी के मुख्यमंत्री भी रहे थे, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और इनके समाधि स्थल को किसान घाट के रूप में भी जाना जाता है। चौधरी चरण सिंह के समाधि स्थल को किसान घाट के रूप में भी जाना जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अब यहाँ पर दोस्तों भारत रत्न के बारे में कुछ फैक्ट यहाँ पर देख लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत रत्न की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। भारत रत्न पुरस्कार देने की शुरुआत दोस्तों उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, इसे आप लोग याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और मरणोपरांत 1955 से भारत रत्न देने की शुरुआत की गई है। ध्यान रखिएगा 1955 से यह पुरस्कार मरणोपरांत भी दिया जाता है। इसका आकार कैसा होता है भारत रत्न का? तो देखिए दोस्तों, पीपल के पत्ते की तरह इसका आकार होता है। भारत रत्न पुरस्कार का आकार पीपल के पत्ते की तरह होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। भारत रत्न पाने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे? सीवी रमन थे। याद रखिएगा, भारत रत्न पाने वाले पहले वैज्ञानिक सीवी रमन थे। और खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले पहले व्यक्ति सचिन तेंदुलकर हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले पहले व्यक्ति सचिन तेंदुलकर हैं। और भारत रत्न देने की सिफारिश किसके द्वारा की जाती है? तो याद रखिएगा, भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। भारत रत्न देने की सिफारिश भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों भारत रत्न के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी आपको दी गई भारत रत्न 2024 के बारे में। यहाँ से आपके यूपी पुलिस री एग्जाम में एक प्रश्न निश्चित रूप से पूछा जाएगा। उम्मीद है दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और comment में लिखकर जरूर बताइए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।